क्या आपको पता है कि बैंक आप बरोडा, शिरी औरुबिंदो, राइट टु एजुकेशन, बीयार अमबेटकर, दादा भाई नारोजी और इस शांदार पैलेस के बीच क्या कनेक्शन है? अगर नहीं तो मैं आपको बताता हूँ, इन सबका कनेक्शन है एक राजा से जिनका जीवन बहुत ही इंटरस्टिंग था, इनका जीवन प्रमाण था कि एक साधरन वच्चा भी एक बहतरीन राजा बन सकता है, इन्होंने बिटिश काल में अंग्रेजों की तलवार के नीचे दबे होने के बावजूद भी कुछ ऐसे एतिहा से कदम लिये थे जिसकी वज़े से भारत आजाद भी हुआ और आजाद होने के बाद अच्छे दिशा में भी गया, कुछ हद तक आज के भारत के प्रदान मंत्री श्री नरेन मोदी जी भी इनी के कामों से प्रिणना लेकर अपने आपको एक बहतर मुख्य मंत्री बना पाए थे और आज एक बहतरीन प्रदान मंती है तो कौन थे ये ये थे गुजरात के बरोड़ा राज्य के माराज साया जी राव गायक वाड कृती है आईए इनकी जीवन कहानी सुनते हैं जो कि बहुत ही रोजचक इंटरस्ट में हुआ था एक किसान काशी राव दीकाजी राव गायक वाड के घर में बचपन में इनका नाम था गोपाल राव गायक वाड और ये खुशी से अपना जीवन व्यापन कर रहे थे महलों से दूर खेतों में मगर शायद राज गद्धी इनकी किस्पत में लिखी थी और इ इनके छोटे भाई मलहार राओ अब राजा चुने जाने थे मगर वो बहुत ही खतनाक थे मलहार राओ ने अपने भाई को मरवाने की कोशिश भी कर रखी थी वो समय खांडे राओ गायकवाड की धरम बतनी जमना भाई प्रेग्नेंट थी इसलिए दर्बार के सभी लोगों म मलहार राओ को राजा बना देते हैं अपने सभाव के चलते मलहार राओ कुछी वर्षों में बरोडा का सारा शाही खजाना खतम कर देते हैं और इस हद तक आगे बढ़ जाते हैं कि उस समय के अंग्रेजों के एजेंट रेसिजेंट रॉबर्ट फायर को मरवाने की अंग्रेज भी करते हैं अंग्रेज भी उनसे अब तरस्त हो चुके थे और दस अपरेल 1875 को अंग्रेज उनको गदी से उतार कर मदराज जेल भेज देते हैं नए राजा की खोज में महरानी जम्ना भाई पूरे बरोडा राज जैसे राजा के सभी दूर और पास के रिश् दर्बार में सभी के सामने राणी सभी प्रती भागियों से सवाल कर रही थी इन सभी प्रती भागियों में जब 12 साल के गोपाल राओ की बारी आती है तो राणी उनसे पूछती कि तुम यहां क्यों आएं उत्ती दूर से जिस पे गोपाल राओ कहते हैं कि मैं तो यहां र राओं के भालक को राजा बना दिया जाए तो वो इस भालक को अपने तोड़ तर्गी सिखा के अपने इसाब से चला सकेंगे खेर अंग्रेज और रानी के फैस्ट्रेज के फलसुरूप गोपाल राओ बन जाते हैं साया जी राओ गायकवाण टृति है मगर चूकी वो बालक थे तो उनके व्यस्क होने तक राज्य समालती है काउंसल आफ रीजन्सी इनी वर्षों में एक राजा को राज कैसे समालना चाहिए ये गोपाल राओ को सिखा थे तंजोर मादव राओ जो की बरोड़ा के दिवान बनाए गए थे हैड आउफ काउंसल आफ रीजन्सी तंजोर मादव राओ आज के तमिल लाडू में तंजा वुर में जन्द में एक मराठी ब्रामट थे जो की त्रेवंड कोर के दिवान रह चुके थे सायजी राओ गायकवाट त्रित्य को जानने से पहले आईए इनके गुरू के बारे में थोड़ा जान लेते हैं अठारा सो पचास के दशक में मादव राओ त्रेवंड कोर के राज कुमारों को पढ़ा रहे थे इसी दोरान त्रेवंड कोर राज की हालत बहुत गंबीर थी शाही खजाना खाली हो चुका था मदरास का बड़ा लोन सर पर पढ़ा था और अंग्रेजों का लॉर्ड अलावजी त्रेवंड कोर के अपनी नजरे गड़ाय बैठा था टॉक्टिन ओफ लैप्स को हाथ में लेके ऐसे में उस समय के त्रेवंड कोर के राजा उत्रम थिरूनल मार्तंड वर्मा यानि की मार्तंड वर्मा दिती है मादव राव को भेजते हैं अंग्रेजों से ट्रीटी करने और अपने राज्य को बचाने मादव राव कुशलता पूरवक ये अपना काम कर लेते हैं और इसी से खुश होके राजा इन्हें त्रेवंड कोर कर दिवान मना देते हैं दिवान बनते समय राज्य की हालत और भी जादा खराब थी। पता चलता है कि राजा ने पद्वनाप स्वामी मंदिर से भी लोल ले रखा है और स्टेट मशीनरी पूरी तरह तरस्त है। कुछी साल में राजा की मृत्यू हो जाती है और नए राजा बनते हैं अईलियम थिरुनल रमा वर्मा जो की मादव राव के ही द्वारा पढ़ाए गए थे। मादव राव इनके साथ मिलके पूरे राज्य की काया ही पलट देते हैं। मोनोपलीस तोड़ी जाती है, कर हटाये जाते हैं, लैंड टेक्स कम किया जाता है और ना जाने कितने रिफॉर्म्स लाए जाते हैं। जिससे मादर कुछी सालों में त्रैवेंड कॉर राज्य अपना सारा कर्ज उतार देता है। और 1863 में कर्ज मुक्त हो जाता है। साया जी ने सबसे पहले प्राइमरी एजूकेशन को फ्री कर दिया उन्ही का ये स्टेप बात ने भारत सरकार ने भी अपनाया। आज की राइट टू एजूकेशन पॉलीसी भी उन्ही के इसी एजूकेशनल मॉडल से प्रेरित है। इसके बाद उन्होंने सोधारा भरोडा की टेक्स्टाइल इंडस्ट्री को। 1908 में फादेंशियर और लेंडिंग इंटरस्ट को ध्यान में रखते हुए उन्होंने स्थापना की बैंक और बरोडा की। सामाजिक रिफॉर्म्स में उन्होंने बाल विबा पे रोक लगाई, डाइवोर्स का कानून बनाया, छुआचूत खतम करने का कानून बनाया और संस्कृत को बढ़ावा दिया। उन्होंने कई लैब्रेरी और स्कूल बनाये। उनकी खुद की पर्सनल लैब्रेरी आज सेंटरल लैब्रेरी और बरोडा है। इन्होंने गायकवार बरोडा स्टेट रेल्वे नेटवर्क बनाये था, जो कि आज भी विश्व में सबसे बड़ा नैरो गेज का रेल्वे नेटवर्क है। उन्होंने बरोडा के लोगों के पीने के पानी की विवस्था के लिए अजबा रिजर्वायर बनाये था, जो कि आज भी काम आ रहा है। इसी वज़े से उनका बरोडा राज्य विकास के कई इंडिकेटर्स में अंग्रेजों द्वारा शासित भारत राज्यों से भी कहीं आगे निकल गया था। लेकिन इन सब कामों के अलावा जो सबसे बड़ा टैलेंट था साया जी का वो था टैलेंटिड लोगों को खोजने का टैलेंट। उन नहीं सिर्फ टैलेंटिड लोगों को खोजते थे बलकि उन्हें पड़ा लिखा के आगे बढ़ने का खर्चा भी बियर करते थे। वो साया जी ही थे जिन्होंने भीम राम मेर्टकर को अपने स्कॉलर्शिप के जरिये न्यूई यॉक में पढ़ने का मौका दिया था उन्होंने दादा भाई नायरो जी को साहता कर अपना दिवान बनाया था उन्होंने विठ्ठल राम जी शिंडे को भी आक्सफोर्ड जाने में मदद की थी और वो साया जी ही थे जिन्होंने अपने लंडन के दोरे पर 20 साल के औरोबिंदों में कुछ ऐसा विशेश देखा था कि उन्होंने औरोबिंदों को अपने बरोडा कॉलेज में आने का नयोता उसी समय दे दिया लेकिन अब बात करते हैं कि कैसे साया जी ने अंग्रेजों को भगाने में अपना इंडारेक्ट योगदान दिया और वो क्या किस्सा है जो कि ये साफ तौर पर बताता है कि साया जी अंग्रेजों को ना पसंद करते थे और इस बात पे बेवाग भी थे 1911 में दिल्ली दरबार बुलाया गया था और पहली बार बिटेश राजा जॉर्ज फिफ्थ भारत आ रहे थे सभी भारते राजाओं को बुलाया गया था इस दरबार में और सभी से कहा गया था कि जब जॉर्ज फिफ्थ राजा आपसे मिलेंगे धरबार में तो आपको तीन बार जुक कर उन्हें सम्मान करना है और बिना पीड दिखा है वापस चले जाना है इसी के साथ ये भी निर्देश देते सभी राजाओं को कि आपको अपनी राजशाही पुशाक में पूरी तरह सच के आना है सिनियोर्टी वाइस हैदराबाद और मैसूर के बाद बरोडा के साया जी की बारी आई लेकिन साया जी ने सब को चौका दिया जब वे अपनी बिना राजशाही पुशाक पहने पुशे और एक बारी छोड़ा सा जुक कर अपनी पीड दिखा कर वापस चले कुछ तो कहते हैं कि वापस मुड के वो हसते वे वापस जा रहे थे इस बात से सब दंग रह गए थे वो साया जी थे जिनोंने औरविंदो को अनुशीलन समीती बनाने में सपोर्ट किया था वो financial मदद direct तोर पे नहीं करते थे क्योंकि उन्हें पता था कि अंग्रेजी इंटेलिजन्स एजेंसी उनके हर कदम को देखती है मगर वो indirectly हर तरीके से मदद करते है भारत में revolution की सबसे पहले समीती अंचुलिन समीती ही थी एक किस्सा इसका भी है कि 1902 में साय जी द्वारा एक स्पीच दी गई थी ये स्पीच औरविंदो द्वारा लिखी गई थी इस स्पीच में साय जी ने भारत में गरीबी का बिटेन में अमीरी से comparison दिखा कर अंग्रीजी हकूमत का खोगलापन साफ कर दिया था दिखाया ता लोग सामने उन्होंने एक great national movement की बात कही थी इस स्पीच में सब के सामने ये सब बाते वो तब कर रहे थे जब उदर Congress के President सुरिंदनात मेनरजी बिटिश राज के तारीफों के फुल बांध रहे थे अपनी स्पीच में 1890 में साया जी ने ये लक्ष्मी विलास पैलेस बनवाय था जिसे आप आज भी देख सकते हैं बरोडा में इसको audio टूर बहुत ही शांदार है मैंने भी किया था आप भी कीजेगा इसको बनाने में उस समय 27 लाख रुपए लगे थे ये उस समय का सबसे बड़ा प्राइवेट घर था अंग्रेजी राजा के बखिंगम पैलेस से चार गुना बड़ा अंग्रेजी राजा भी इस पैलेस को देखकर जलते थे साया जी से तो ये थी एक छोटी सी कहानी साया जी के बारे में कि कैसे उन्होंने ना सिर्फ अपने राज्य बरोडा बल्कि पूरे भारत देश के लिए अपना योगदान दिया वो अंग्रेजों के दबे हुए होते हुए भी नैशनलिजम को बढ़ावा दे गए अंग्रेजों से बहतर अपने राज्य को बना कर दिखाया देश के भावी आइकन्स की मदद करी देश के पहले रेवलूशनरी नेटवर्क की कड़ी को बनाने और खड़ा करने में मदद करी और उनके इस योगदान की चाप आप आज भी इस आजाद भारत देश में देख सकते हैं इसी बात के साथ मैं अपना आज का ये अपिसोड खतम करता हूँ अगली बार फिर मिलेंगे एक अच्छी कहानी के साथ मुझे ध्यान से सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद